दोस्तों, बारिश का मौसम आ चुका है। बारिश के मौसम में गाड़ी चलाने में बहुत मज़ा आता है। दोस्तों, मज़ा उनको आता है जो पुराने ड्राइवर हैं, काफ़ी अच्छे से गाड़ी चला लेते हैं, उनको बहुत मज़ा आता है। लेकिन दोस्तों, जो नए ड्राइवर हैं, अक्सर उनको बारिश के मौसम में गाड़ी चलाने में डर लगता है। मैं अगली वीडियो में ये बताऊंगा कि जो नए ड्राइवर हैं वो बारिश के मौसम में किस तरह से ड्राइव करेंगे तो अच्छे से गाड़ी चला पाएंगे। दोस्तों, आज मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी जानकारी देने वाला हूं कि जब हम लोग गाड़ी लेकर कहीं बाहर जाते हैं, गाड़ी को पार्क करते हैं, तो पार्क करते समय क्या आपने कभी ये सोचा है कि यहाँ पे मेरी गाड़ी सेफ़ रहेगी या नहीं रहेगी? क्योंकि दोस्तों, बारिश के मौसम में अक्सर एक प्रॉब्लम होता है जो कि आप लोगों ने भी देखा होगा। कितनी ऐसी गाड़ियाँ होती हैं जिनके ऊपर पेड़ के डालियाँ गिर जाती है। तो दोस्तों, बस मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ कि आप जब कभी भी गाड़ी को पार्क करें तो वहाँ पे एक नज़र ये ज़रूर देख लें कि जहाँ पे गाड़ी मैं पार्क कर रहा हूँ वहाँ पे कोई पुराना बड़ा सा पेड़ तो नहीं है। क्योंकि दोस्तों, जो पुराने पेड़ होते हैं अक्सर उनकी डालियाँ कमज़ोर हो जाती है, तो जब बारिश का पानी उनके पत्तों पे आता है तो डालियाँ वजन हो जाती है और डालियाँ गिर जाती है। दोस्तों, आप लोगों ने भी देखा होगा, इसके लिए मैं आपको एक बार सावधान करना चाहता हूं कि जब कभी भी आप गाड़ी को पार्क करें तो एक बार ज़रूर देख लें। दोस्तों, पुराने पेड़ नहीं होना चाहिए, छोटे मोटे कोई पेड़ हैं, नए पेड़ हैं तो अच्छा है, लेकिन अगर पुराने पेड़ हैं, बहुत बड़े पेड़ हैं दोस्तों, तो वहाँ पे गाड़ी को पार्क नहीं करना है आपको। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी छोटी सी, कमेंट में ज़रूर बताना। दोस्तों, अगर आप एक नए ड्राइवर हैं तो आप अगली वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि बारिश के मौसम में गाड़ी आपको कैसे चलाना है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।